हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कलर एलईडी बल्ब को किस तरह से बनाया जाता है, जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। अगर आप हमसे रॉ मटेरियल या रेडी बल्ब लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर दिया जा रहा है, आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जो आपको स्क्रीन पर ड्राइवर और एम सी पी सी बी दिखाई दे रही है, काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की एम सी पी सी बी है। ये इसे हम एक साल की गारंटी में सेल कर सकते हैं। अगर आप भी अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और अच्छी खासी अर्निंग करना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये जो आपको ग्रीन कलर की एम सी पी सी बी दिखाई दे रही है, ये सात वाट की एम सी पी सी बी है, जिसे हम कलर बल्ब में तैयार करके दिखाएंगे।
इसे एक प्लेट तोड़ लेते हैं और इसको क्या करेंगे, इसमें ज़्यादा भी नहीं लगाना है और कम भी नहीं लगाना है। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं, प्रॉपर तरीके से चारों तरफ लगाना है प्लेट के पीछे। इस तरीके से ये देखिए प्रॉपर तरीके से लग गया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पेस्ट हीटसिंक के ऊपर भी हल्का लगा देते हैं, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं लगाना है। अब उसके बाद से टिकली पे सेट कर देंगे, उसके बाद से स्क्रू लगा देते हैं। जैसे कि ये स्क्रू लगा के रखा हुआ है। अब ये पेस्ट बाहर भी नहीं आया है, लेकिन एम सी पी सी बी के पीछे पूरा पेस्ट बढ़िया से लग गया है। और स्क्रू को दोनों तरफ बराबर टाइट करते हैं, एक तरफ लूज नहीं होना चाहिए। अगर आप गारंटी में बल्ब बना रहे हैं एच पी एफ ड्राइवर के साथ, तो उसके हिसाब से एम सी पी सी बी भी यूज करना चाहिए बेस्ट क्वालिटी का। जैसे कि हमने सियोल का यूज कर रखा है, आप देख रहे हैं सबसे बढ़िया क्वालिटी का ये एम सी पी सी बी है। और ड्राइवर की बात करें तो ये वाला ड्राइवर अल्टरनेट हम लोग यूज कर रहे हैं। इस पर हम अपने पहले वीडियो भी बनाए थे ड्राइवर का। जैसे कि आप देख सकते हैं सेम ड्राइवर में हम लोग बना रहे हैं। ये कलर में बन रहा है, सात वाट कलर एम सी पी सी बी है, जो कि ओनली ऊपर का प्लेट चेंज हो जाएगा तो ये कलर में हो जाएगा। और इसको मार्केट में एक या दो साल गारंटी में दे सकते हैं अगर ये वाला ड्राइवर लगाते हैं। और ये वाला एम सी पी सी बी बढ़िया क्वालिटी का। ऐसे सस्ता भी एम सी पी सी बी मार्केट में अवेलेबल है, ड्राइवर भी सस्ता है, लेकिन अगर गारंटी में काम करना है तो कभी भी अच्छी क्वालिटी में माल बनाना चाहिए। और हीट सिंक कंपाउंड पेस्ट तो बिल्कुल ही ओरिजिनल चाहिए, क्योंकि अगर ये ओरिजिनल नहीं लगाते हैं, अगर नकली लगाते हैं तो फिर प्लेट उड़ सकता है।
और स्क्रू की बात जैसे आप देख रहे हैं, इसमें कुछ लोग मोटा स्क्रू भी लगाते हैं, जिसमें क्या होता है कि जो एम सी पी सी बी का होल होता है ना, ये बहुत पतला होता है और मोटा स्क्रू लगाने से होल चौड़ा हो जाता है और एम सी पी सी बी पे प्रभाव पड़ता है। इसलिए कभी भी ये वाला पतला वाला स्क्रू यूज करना चाहिए। पतला वाला स्क्रू हो या मोटा वाला स्क्रू हो, दोनों का रेट सेम ही होता है। इसमें क्या वाइट कलर का एम सी पी सी बी इस तरीके का होता है। इसकी जो कोर होती है, साइज देख सकते हैं आप कितनी मोटी होती है। ये ओरिजिनल एम सी पी सी बी की पहचान होती है। अगर हम ओरिजिनल हीट सिंक कंपाउंड की बात करें तो मार्केट में छः सौ रुपये किलो में अवेलेबल होता है। इससे कम में भी लोग दे रहे हैं, लेकिन वो लेने से कोई फ़ायदा नहीं है। हीट सिंक कंपाउंड पेस्ट का काम ये होता है कि ये जो पीसीबी जो पीछे लगाते हैं, एमसीपीसीबी के पीछे जब पेस्ट लगाते हैं तो वो पेस्ट क्या करता है, ठंडा रखता है एमसीपीसीबी को और जलने से बचाता है। इसके चलते इसकी लाइफ बढ़ जाती है। अगर आप बिना पेस्ट लगाए इसको स्क्रू से लगाते हैं, चिपकाते हैं तो चलेगा, लेकिन बहुत जल्दी ही ख़राब हो जाएगा।